आपका दोस्त आशीष आज मैं लेकर आया हूँ यूपी बोर्ड से संबंधित मैथ विषय के जो है ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो हम देखेंगे। इससे पहले हमने जो है ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव जो प्रश्न हैं वास्तविक संख्याओं के हमने बीस देख लिए हम आगे के देखेंगे। तो देखिए हम देखेंगे यहाँ पर जो देखेंगे हम प्रश्न नंबर 21 देखिए प्रश्न नंबर 21 हमारा क्या कह रहा है? कह रहा है दो तथा दो दशमलव पाँच के बीच की अपरिमेय संख्या है। तो देखिए दो तथा दो दशमलव पाँच के बीच की अपरिमेय संख्या वही होगी जो यहाँ पर रूट लगा है संख्याओं में, जिनका वर्गमूल जो है दो तथा दो दशमलव पाँच के बीच होगा। तो वर्गमूल यहाँ पर डायरेक्ट तो किसी संख्या का निकल नहीं रहा है, इसलिए हम अगर निकालेंगे तो देखिए अगर हम देखें ग्यारह तो ग्यारह किस वर्ग के पास पड़ रहा है? तो नौ के पास पड़ रहा है तो तीन तिया नौ इसका होगा। तो ज़ाहिर सी बात है ये जो है दो दशमलव दो तथा दो दशमलव पाँच के बीच नहीं पड़ रही। लेकिन हम बी का देख रहे हैं तो ये पाँच किस वर्ग के पास पड़ रहा है? तो दो के पास पड़ रहा है, तो दो दुना चार। तो ज़ाहिर सी बात है आपका जो ऑप्शन नंबर बी है इक्कीसवें का वो आपका सही है, मतलब ऑप्शन नंबर बी रूट पाँच इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न दे रहे हैं दे रहे हैं छः एक्स की फोर वाई तथा बारह एक्स वाई का महत्तम समापवर्तक। तो छः एक्स वाई फोर एक्स की फोर वाई तथा करा बारह एक्स वाई का महत्तम समापवर्तक। तो, तो क्या लिखा है? पहला लिखा है छः एक्स की फोर वाई, तो इसके गुणनखंड करेंगे तो क्या आ जाएगा? दो गुणे तीन गुणे एक्स कितनी बार लिखा है? चार बार, तो एक्स गुणे एक्स गुणे एक्स गुणे एक्स गुणे वाई। ऐसे ही हमारा दूसरा क्या देख रहे हैं? बारह एक्स वाई, तो इसके गुणनखंड करिए क्या हो जाएँगे? दो गुणे दो गुणे तीन गुणे एक्स गुणे वाई। तो देखिए जो अब इसमें देखिए आपका मासा निकालने के लिए दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है? तो देखिए दोनों में दिख रहा है आपका दो दिख रहा है दोनों में, तीन भी दिख रहा है दोनों में, और एक्स भी दिख रहा है और वाई भी दिख रहा है दोनों में। तो हम क्या करेंगे, जो कॉमन मिल रहा तो लिख लेंगे। तो आपका दो मिल रहा है, तीन मिल रहा है, एक्स मिल रहा है, वाई मिल रहा है, तो गुणा कर लेंगे। अब तो गुणा करेंगे क्या आ जाएगा? दो तिया छः, छः एक्स वाई आपका मासा आ जाएगा। तो देखते हैं इसमें जो छः एक्स वाई दिया गया है वो छः एक्स वाई दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी, ये आपका बाईसवें का डी आपका सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं चौंसठ के वर्गमूल को चौंसठ के घनमूल से भाग देने का मान होगा। तो चौंसठ के वर्गमूल, तो चौंसठ का वर्गमूल आ जाएगा आठ, और चौंसठ का घनमूल कितना होता है? चौंसठ का घनमूल होता है आपका चार। तो चार से जब हम भाग करेंगे दो को तो कितना, आठ को तो कितना आ जाएगा? दो आ जाएगा। तो आपका तेईसवें का आंसर दे रहे हैं, तेईसवें का जो आंसर आ रहा है आपका वो आ रहा है दो। ऑप्शन नंबर तेईसवें का ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं रूट दस गुणे रूट पंद्रह बराबर है। तो देखिए रूट दस तथा रूट पंद्रह किसके बराबर है? तो रूट दस का हम रूट पंद्रह से गुणा करेंगे तो आ जाएगा आपका डेढ़ सौ। कितना आ जाएगा? डेढ़ सौ। अब डेढ़ सौ का हम करेंगे गुणनखंड, तो डेढ़ सौ का गुणनखंड जब करेंगे तो आपका आ जाएगा पच्चीस गुणे छः, पच्चीस गुणे छः। तो पच्चीस का वर्गमूल क्या निकल आएगा? पाँच, और रूट में क्या रहेगा? छः। तो देखिए कहीं फाइव रूट टू सिक्स दे रहे हैं तो वही आपका आंसर हो जाएगा। तो जो चौबीसवें का दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दे रहे हैं, संख्या जीरो दशमलव बत्तीस बार को पी अपान क्यू के रूप में में जहां करा पी और क्यू पूर्णांक है और क्यू बराबर not equal to zero लिखा जा सकता है। तो कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। जब कभी जीरो दशमलव बत्तीस बार लिखा हो तो क्या करना है, बत्तीस लिखना है। कितने अंक के ऊपर बार है, तो दो अंकों के पार ऊपर बार है, इसलिए दोनों नीचे लिख लें। कहीं पर बत्तीस बटे निन्यानवे दिख रहा हो वही आपका आंसर हो जाएगा। तो बत्तीस बटे निन्यानवे दिख रहा है आपका option number C. Option number जो सी दिया गया है बत्तीस बटे निन्यानवे, यही आपका आंसर हो जाएगा पी अपान क्यू क्यू रूप में। अगला प्रश्न दिया गया है हमारा, देखिए छब्बीस लिखा है तेईस दशमलव तैंतालीस को पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए। तो लिखा है तेईस दशमलव तैंतालीस बार, तो इसे लिखने के लिए आप लिखिए तेईस प्लस तैंतालीस बटे दो अंक पर बार था निन्यानबे। कुछ नहीं करना है, आपको क्या करना है, निन्यानवे का तेईस से गुणा करना है और प्लस तैंतालीस जोड़ देना है। तो हम जब निन्यानवे का तेईस में गुणा करेंगे और तैंतालीस जोड़ देंगे तो आपका आ जाएगा तेईस सौ बीस बटे निन्यानवे। तो तेईस सौ बीस बटे निन्यानवे आपका दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, तो ए आपका सही आंसर है। अगला प्रश्न दे रहे हैं हमारा, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो सोलह, बीस तथा चौबीस प्रत्येक से भाज्य हुआ है। तो आपको सोलह, बीस तथा चौबीस प्रत्येक से भाज्य हो तो वो आपको 16, 20, 24 का लासा निकाल लेना है। तो लासा निकालने के लिए सबसे पहले हम 16 के गुणनखंड करेंगे तो 16 के गुणनखंड क्या आ जाएंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। फिर हम करेंगे बीस के, तो बीस के गुणनखंड क्या आ जाएंगे बताओ भाई, तो दो गुणे दो गुणे पाँच। फिर हम करेंगे चौबीस के, तो चौबीस के गुणनखंड क्या आ जाएंगे, चौबीस के आ जाएंगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। फिर हम क्या करेंगे, लासा निकालने के लिए जो कॉमन मिलता है वो भी लिखते हैं, जो नहीं मिलता वो भी लिखते हैं। तो लिख लीजिए भैया, तो आपका मिलेगा दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच। सबका गुणा कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस पंचे कितना होता है, तो अड़तालीस पंचे आपका हो जाएगा अड़तालीस जब पंचे गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा अड़तालीस पंचे जब हम गुणा करेंगे, देखिए अब हम क्या करेंगे, जो 240 आया उसका गुणे तीन गुणे पाँच से फिर गुणा करेंगे तो गुणा करने पर आ जाएगा आपका 3600 जो आपका सत्ताईसवां सवाल है इसका ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, यदि कह रहा है प्रथम तेरह हजार नौ सौ छियासी अभाज्य संख्याओं का योग n है, तो कह रहा है n हमेशा भाज्य होगा। तो देखिए कह रहा है यदि प्रथम यदि प्रथम कह रहा है तेरह हजार नौ सौ छियासी अभाज्य संख्याओं का योग n है तो हमेशा वो छः से भाज्य होगा। किससे भाज्य होगा? छः से। फिर अगला प्रश्न दे रहे हैं, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक इनके महत्तम का करा है चौदह गुणा है, तो कह रहा है लघुत्तम समापवर्तक एलसीएम तथा महत्तम समापवर्तक एचसीएफ का करा है जोड़ छह सौ है। यदि कह रहा है एक संख्या 280 है तो दूसरी संख्या कितनी होगी? एक संख्या कितनी है? एक संख्या हमारी दे रहे हैं, एक संख्या दे रहे हैं 280, तो दूसरी संख्या क्या होगी? तो कह रहा है दो संख्याओं का लघुत्तम जो है उसके कह रहा है महत्तम समापवर्तक का चौदह गुना है। तो अगर हमने मान लिया और कह रहा है लघुत्तम समापवर्तक तथा एलसीएम जो कह रहा है महत्तम समापवर्तक है, माना कि इसके अंतर्गत मानेंगे, माना कि जो है आपका जो मासा है उनतीसवें सवाल का वो दिया गया है एक्स, कितना दिया गया है एक्स, तो आपका लासा क्या इसका हो जाएगा? लासा हो जाएगा भाई चौदह गुना कह रहा है तो आपका चौदह एक्स हो जाएगा। अब क्या करना है, कह रहा है इनका योग 600 दे रहे हैं तो आप जोड़ लीजिए लासा चौदह एक्स प्लस एक्स बराबर कितना दिया रहा है, बराबर दिया गया है 600 के। अब निकालेंगे x बराबर, तो x बराबर निकालेंगे तो चौदह एक पंद्रह हो जाएगा, तो आपका 600 ऊपर जाएगा बटे हो जाएगा पंद्रह, तो पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह चक्कू साठ आपका आ जाएगा चालीस, x बराबर आ जाएगा चालीस। अब x बराबर जो चालीस आया है वो आ गया मासा। अब मासा हमें पता है x बराबर चालीस, तो जाहिर सी बात है चौदह से अगर गुणा कर देंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, तो हमें प्राप्त हो जाएगा भाई हमारा जो है चालीस प्राप्त हुआ है मासा, और हमको लासा प्राप्त करने के लिए चौदह से गुणा करेंगे तो चौदह से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह चक्कू छप्पन मतलब पाँच सौ साठ हो जाएगा, बटे जो संख्या है वो लिख दो कितनी है दो सौ अस्सी, ये जीरो कैंसिल, ये जीरो कैंसिल, चार एक कम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, सात एक कम सात, सतवट छप्पन। कहीं पर अगर 80 दिख रहा हो उनतीस प्रश्न नंबर के अंतर्गत तो वही आपका आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन आपका बी दिख रहा है अस्सी, यही आपका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न दे रहे हैं हमारा, एक्स एन प्लस वन का एक करा है गुणक एक्स प्लस वन है तो एन निश्चित रूप से है, तो एन निश्चित रूप से एक विषम पूर्णांक होगा। क्या होगा? एक विषम पूर्णांक होगा। अगला प्रश्न दे रहे हैं, संख्या रेखा नंबर लाइन पर प्रत्येक बिंदु प्रदर्शित करता है तो वास्तविक संख्याएं प्रदर्शित करता है। कौन सी संख्याएं? वास्तविक संख्याएं प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न दशमलव प्रसार शांत है? तो देखिए शांत क्या होता है? जिसके हर की घातें, जिसके हर की घातें दो और पांच की हो। निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न करा दशमलव प्रसार शांत है? तो आपका इसमें शांत जो है कोई नहीं है। शांत जो है, हाँ आपका यहाँ पर देखिए शांत जो दिया गया है ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। सी कैसे है? हम जानते हैं 343 का जो बनेगा सात की घात तीन बन जाएगा, तीन सौ तैंतीस ये और ये कट जाएगा। तो देखिए नीचे जो हर बन रहा है वो क्या बन रहा है, दो और पाँच की घातें बन रही हैं, इसलिए आपका बत्तीसवें का ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, देखिए तैंतीस का, यदि करा एन एक प्राकृतिक संख्या है तब करा रूट एन है। तो देखिए जब एन एक प्राकृतिक संख्या है तो रूट एन भी एक प्राकृतिक संख्या होगी और कभी अपरिमेय संख्या होगी, क्योंकि अपरिमेय संख्या क्या होगी, जब कोई जिसका वर्गमूल नहीं निकलेगा वो कौन सी संख्या होती है, अपरिमेय संख्या। तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, सत्य है। तो देखिए पहला हमारा आंसर दे रहे हैं दो, इसमें देखिए आपका यही होगा, एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल हमेशा अपरिमेय होता है। तो एक परिमेय ले लिया हमने, एक अपरिमेय ले लिया, इनका जब गुणा करेंगे तो बनेगा टू रूट थ्री, तो टू रूट थ्री क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या हो जाएगा। इसलिए आपका जो ऑप्शन नंबर बी है चौंतीसवें का बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, ऐसा प्रश्न हम देख भी चुके हैं, कह रहा है एक्स की घात एन प्लस वन का एक गुणक कह रहा है एक्स प्लस वन है सिर्फ तभी जब एन एक विषम पूर्णांक होगा। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है? तो परिमेय संख्या वही है जिसका वर्गमूल निकल आए, तो देखिए या फिर कट जाए कुछ, तो देखिए ये रूट थ्री नहीं कटेगा, इसलिए ये परिमेय संख्या नहीं है, रूट फाइव का वर्गमूल नहीं निकलेगा इसलिए परिमेय नहीं है। अब देखिए उसके बाद देखिए जब रूट थ्री ऊपर भी लिखा है मतलब अंश में है, और रूट थ्री हर में भी लिखा है, तो ये रूट थ्री रूट थ्री cut जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा आपका, टू बचेगा, इसलिए टू क्या है, टू हमारा परिमेय संख्या है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है आपका इसके अंतर्गत सही है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है? अभाज्य संख्या वे होती हैं जो स्वयं से कटे या फिर एक से कटे। तो देखिए जो रूट ग्यारह है वो स्वयं से कटेगी या फिर एक से कटेगी, यही आपकी क्या है, अभाज्य संख्या है। अगला प्रश्न दे रहे हैं हमारा, अगला प्रश्न दे रहे हैं, यदि दो संख्याओं का एचसीएफ बराबर पंद्रह और एलसीएम बराबर नब्बे हो तो संख्याओं का गुणनफल है, तो कुछ नहीं करना है। अगर हम एचसीएफ और एलसीएम का भी गुणा कर लेंगे तो आपका संख्याओं का गुणनफल ही मिलेगा। पंद्रह जीरो जीरो और पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, मतलब कि तेरह सौ पचास कहीं दिख रहा होगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए अड़तीस प्रश्न नंबर के अंतर्गत सी वाला ऑप्शन तेरह सौ पचास दिख रहा है, यही आपका सही है। पाई है तो पाई हमेशा अपरिमेय संख्या होती है। क्या होती है पाई? पाई हमेशा अपरिमेय संख्या होती है। रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि रूट सेवन का वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसलिए रूट सेवन क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। अगला प्रश्न दिया गया हमारा, देखिए रूट फाइव एक है तो रूट फाइव का वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसलिए रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। फिर देखिए अगला प्रश्न दे रहे हैं हमारा, निम्न में से कौन सा परिमेय है? तो परिमेय वही होगा जिसका वर्गमूल निकल आए। तो देखिए पाई एक अपरिमेय संख्या है, रूट सेवन क्या है, अपरिमेय संख्या, लेकिन जो आपका अपरिमेय संख्या है। फिर देखिए जो आपका दे रहे हैं सी ऑप्शन, सी ऑप्शन में देखिए 16 का वर्गमूल चार निकल आएगा और 25 का पांच निकल आएगा। मतलब कहने का तात्पर्य यह है जो बयालीसवें का ऑप्शन नंबर सी है रूट सोलह बटे पच्चीस, यही आपकी परिमेय संख्या है। निम्न में कौन अलग है? अब देखिए निम्न में कौन अलग है, अलग का मतलब ये हुआ जाकर जो रूट में है, मतलब कहने का तीन बटे पांच, ये आपकी परिमेय संख्या हो गया। बी भी देखिए सोलह का वर्गमूल निकल आएगा चार और चार का निकल आएगा दो, इसलिए ये भी परिमेय हो गया। फिर देखिए रूट टू का वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसलिए आपका तैंतालीस प्रश्न के अंतर्गत C option root two upon five बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, देखिए रूट पंद्रह बटे तीन एक संख्या है, तो देखिए तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन बजे पंद्रह, तो रूट पांच जो आया वो भी एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, देखिए three plus two root five एक क्या है, तो देखिए रूट फाइव का वर्गमूल नहीं निकलेगा, इसलिए ये रूट फाइव क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, यदि x square minus five x plus plus कह रहा है फोर बराबर जीरो हो तो कह रहा है एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो एक्स का मान ज्ञात करने के लिए भाई एक्स का मान जो निकलेगा होगा, तो एक्स का मान जो होगा वो पूर्णांक होगा, प्लस या माइनस का हो सकता है। अगला अगला प्रश्न देगा, निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है? अभाज्य संख्या वो होती है जो स्वयं से कटे या फिर एक से कटे। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी तेईस जो है अभाज्य संख्या है। अगला प्रश्न दिया गया, दो संख्याओं का मासा, दो संख्याओं का मासा पच्चीस और लासा पचास है, तो दो संख्या दो संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए। संख्याओं का हमें क्या ज्ञात करना है, गुणनफल। तो जाहिर सी बात है, ऐसा सवाल हम बता भी चुके हैं, पच्चीस का गुणा कर लेंगे पचास से, करिए भाई ज़ीरो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस कितना आ जाएगा? बारह सौ पचास। तो आपका जो ऑप्शन नंबर बी है बारह सौ पचास बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न दे रहे हैं, निम्न में कौन, निम्न में करा है कौन अपरिमेय संख्या नहीं है? तो अपरिमेय संख्या वही नहीं होगी जिसका वर्गमूल निकल आएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी रूट नौ का तीन निकल आएगा और रूट फोर का निकल, रूट सोलह का फोर निकल आएगा, मतलब चार निकल आएगा और चार का तीन से गुणा करेंगे बारह। तो यही आपका उनचासवीं का सी ऑप्शन, मतलब कि रूट नाइन और रूट सिक्सटीन आपका क्या है, अपरिमेय अपरिमेय संख्या नहीं है। अगला प्रश्न दे रहे हैं, देखिए कह रहा है वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से दौड़ना प्रारंभ करते हैं तो एक चक्कर लगाने में क्रमशः तीन घंटे, चार घंटे तथा पाँच घंटे समय लगता है। तीनों को प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने में लगा समय होगा। तो कुछ नहीं करना है, तीन, चार और आठ का लासा निकाल लेना है, आंसर हो जाएगा। तो तीन के गुणनखंड करेंगे तो तीन ही आएगा, फिर चार के गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे आ जाएगा दो, फिर आठ के गुणनखंड करेंगे तो क्या आ जाएगा दो गुणे दो गुणे दो। तो हम क्या करेंगे, दो का तीन बार गुणा करेंगे, फिर तीन से कर देंगे तो दो दुनी दो दुनी दो गुणे दो गुणे तीन बराबर कितना आ जाएगा, दो दुनी चार दुनी आठ तिया चौबीस। तो देखिए पचासवें के अंतर्गत कहीं ऑप्शन ऑप्शन देखिए आपका चौबीस का दे रहे हैं तो डी वाला दे रहे हैं चौबीस घंटे, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए एक फार्मूला दिया गया है भाज बराबर, तो भाज बराबर क्या होता है, भाज बराबर होता है भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल। तो भाजक कहीं ऑप्शन में दे रहे हैं तो आपका दे रहे हैं ऑप्शन ए, इक्यानवे का ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। फिर देखिए अगला प्रश्न दे रहे हैं रूट टू एक है, तो रूट टू क्या है, रूट टू का वर्गमूल नहीं निकलेगा इसलिए क्या है, अपरिमेय संख्या है। अगला प्रश्न दे रहे हैं निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है, तो अभाज्य संख्या वही होती है जिसका वर्गमूल ना निकले, तो रूट सी आपका जो है मतलब कि सॉरी सी ऑप्शन ग्यारह आपका सही है। अगला प्रश्न दे रहे हैं 625 के अभाज्य गुणनखंड में पाँच का घात होगा, तो 625 के अभाज्य गुणन में पाँच का घात होगा, तो 625 के आप पहले गुणनखंड करेंगे तो पाँच का जब गुणनखंड कर लेंगे 625 का तो आपका चार घात बनेगा, पाँच का, पाँच की कितनी घात बनेगी चार, तो चार आपका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दे रहे हैं हमारा, कह रहा है निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या वही होगा जिसका वर्गमूल निकल जाए। तो देखिए आपका ऑप्शन नंबर ए यही दिया गया है, इसका वर्गमूल निकल आएगा, कितना निकल आएगा उनचास का हो जाएगा सात और चौंसठ का हो जाएगा आठ, तो यही आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए सही है। आज हमने पचपन प्रश्न तक अच्छे अच्छे प्रश्न देख लिए। ऐसे ही प्रश्न अच्छी तरीके से देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको, आपको परीक्षा में अच्छे अच्छे अंक प्राप्त हों। देखिए आगे फिर चर्चा करेंगे नेक्स्ट।